नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट विकास आपके अपने चैनल एक बार फिर स्वागत करता हूं। तो आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन आपको दिख रही होगी उसको प्रेस कर दें, जिससे कि आपको सभी नोटिफिकेशन हर वीडियो की समय से पहले आपको मिल जाए, जिससे कि आपका कोई भी टॉपिक या कोई भी हमारे वीडियो आपके मिस ना हो, जिससे कि आपके एग्जाम में कोई भी दिक्कत ना आए। तो स्टूडेंट, आज हम बात करने वाले हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट और एक न्यू टॉपिक पे, जो कि आपको काफ़ी हद तक आपको आ, मदद करेगा आपके जुलाई एग्जाम में। यानी कि आज हम बात करेंगे practical के बारे में, जो आपके एनआईटी के practical होते हैं। तो ओल्ड जो सिलेबस का practical था वो अलग था, इस बार जो practical है वो कुछ अलग है, उसमें क्वेश्चन आपको अलग मिलेंगे, कुछ मिलता जुलता रहेगा क्योंकि सिलेबस आपका लगभग सेम ही है। तो किस प्रकार से होगा, क्या प्रक्रिया होगी और कैसे practical होता है, जो भी नए स्टूडेंट हैं उनको नहीं मालूम है, तो उनके लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल है। जो practical दे चुके हैं उनके लिए बेस्ट ऑफ लक, और जो भी न्यू स्टूडेंट हैं जुलाई में practical अप्लाई किया है चारों पेपर के साथ या अप्लाई करने की सोच रहे हैं, तो उनको पहले से ही मालूम पड़ना चाहिए किस प्रकार का practical होता है, कैसे क्या होता है, क्या प्रोसीजर है। काफ़ी लोगों के मैसेज इस पर मेरे को मिले हैं, तो आज हम थोड़ा सा आपको हिंट करते हैं, गाइड करते हैं, कुछ चीज़ें बताते हैं कैसे practical की तैयारी की जाती है, कैसे क्या होता है, कितने नंबर का होता है, क्या ग्रेस मिलता है या आपको कैसा फीस होती है, तो सारी चीज़ें आपको हम एक्सप्लेन करेंगे। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें और पूरे वीडियो देखिएगा तभी समझ में आएगी, और शेयर कर दें अपने ग्रुप में, अपने फ्रेंड में, जो भी लोग हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट ये आपकी वीडियो है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले आपके पास एक PDF होगी, ओ लेवल सिलेबस की नहीं है तो उसको डाउनलोड कर लें, जो कि आपके काफ़ी हेल्पफुल देगी। उसी से हम आपका practical पूरा समझा देंगे, क्योंकि उसमें आपको practical क्वेश्चन दिए गए। तो देखिए, practical एग्जामिनेशन की स्कीम आपकी क्या कहती है। The practical examination will be conducted by the NIT is reputed institution for all candidate. तो यानी कि जो भी आपके होते हैं ये आपके practical, ये आपके इंस्टीट्यूट के द्वारा करवाए जाते हैं, जो भी कैंडिडेट होता है। यानी कि अगर आप डायरेक्ट भी हैं या इंस्टीट्यूट हैं तो आपका जो practical होगा वो इंस्टीट्यूट में ही जाएगा। अब ये डिपेंड करता है कि आप किस शहर में रहते हैं। मान लीजिए आप दिल्ली में रहते हैं, आप दिल्ली में रहते हैं और आपको जब जब आप फॉर्म भरेंगे फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे करेंगे, और पेमेंट करने के बाद जब आप सेंटर सेलेक्ट करेंगे, मान लीजिए आपने एक दिल्ली सेलेक्ट कर लिया, एक आगरा सेलेक्ट कर लिया जो आपके पास हो, तो इन्हीं दोनों जगह में से आपका सेंटर किसी भी दिल्ली में जितने भी इंस्टीट्यूट हो गए एनआईटी के उसमें से किसी एक में, या आगरा में जो इंस्टीट्यूट होगा उसमें से किसी एक में चला जाएगा। और अगर आप चाहते हैं कि इसका सेंटर चेंज कराना चाहते हैं दिल्ली में, मान लीजिए आपका दिल्ली में पड़ गया, आप चाहते हैं आगरा में, और आपका आगरा पड़ गया चाहते हैं दिल्ली में, तो वो आप एनआईटी को ईमेल करके अपने डिटेल जो भी आपका एडमिट कार्ड आया है वो आप रिक्वेस्ट करके, सर मेरा सेंटर काफ़ी दूर चला गया। काफ़ी कभी कभार होता है कि वो 500 से अब जो होने लगा है 500, 300, किलोमीटर भी आपका सेंटर जो है वो बनने लगा है, तो काफ़ी दूर हो जाता है। एक दिन आपको पहले जाना पड़ता है, वहाँ रुकना पड़ता है, फिर दो दिन आपका इसी में चला जाता है। तो ऐसा ना हो तो उसके लिए आप अपना सेंटर को चेंज भी करवा सकते हैं एनआईटी को ईमेल करके। उसके सारे हेल्पलाइन नंबर आपके वेबसाइट पे अवेलेबल हैं। आप सारे आपके पास पहली बात तो हेल्पलाइन नंबर होने चाहिए REGISTRATION, बाकी हम तो हैं, अगर आपके पास कोई नहीं हेल्पलाइन नंबर कोई दिक्कत नहीं है, आप सीधे आप हमको MESSAGE KARE, फिर हम आपको जो भी होगा वो आपको बता देंगे। फिर भी आपको यहाँ पे सारे हेल्पलाइन नंबर दिए गए हैं practical के, प्रोजेक्ट के, तो यहाँ से आप नोट कर लिया करें। अगर REGISTRATION नंबर नहीं मिला है तो आप इस पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। थ्योरी का यानी कि आपका practical, आपका एग्जामिनेशन में कोई दिक्कत हुई है, आपका रिजल्ट नहीं आया है, उसके लिए आप यहाँ पूछ सकते हैं। practical के लिए इस पर पूछ सकते हैं और प्रोजेक्ट के लिए यहाँ पर। तो सारे ईमेल वगैरह दिए हैं, आप इस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो ये तो अलग बात हो गई। तो ये जो आपका practical होते हैं वो आपके practical एग्जामिनेशन सेंटर पर जाते हैं, ना ही कोई इंटर कॉलेज या गवर्नमेंट कॉलेज के स्कूल में आपके नहीं जाते हैं। ये आपके एनआईटी के इंस्टीट्यूट में जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे आपके एनआईटी के टीचर होते हैं और वहाँ पे आपको कंप्यूटर सिस्टम मिलते हैं, उस पर आपको practical करना होता है और वहीं पे आपका वाइवा भी होता है। तो देखेंगे किस प्रकार से नंबर ऑफ practical, एक आपका practical होगा। अगर आपका ओ लेवल का एग्जाम है तो आपका एक practical होगा, ए लेवल का है तो दो होगा। अगर ओ लेवल पास करके आप ए में गए हैं तो आपका फिर एक ही practical होगा, ये भी ध्यान रखें। अगर आपने ओ लेवल पास कर, कर लिया है और ए का एग्जाम आप दे रहे हैं तो फिर आपका एक practical होगा। अगर डायरेक्ट ए लेवल करना है तो फिर आपके दो होंगे। सिंपल सा लॉजिक है, ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं। ड्यूरेशन ऑफ practical, यानी कि practical होता है कितने घंटे का होता है, तीन घंटे का practical होगा, इंक्लूडिंग विद वाइवा, यानी कि तीन घंटे में आपको जो है, मान लीजिए दो घंटे मान लीजिए आपको लिखने के लिए मिल गया वहाँ पे दो आवर, और फिर एक घंटे में आपका वाइवा हुआ। तो ये मान के चलें कि दो से ढाई घंटे का टाइम आपको मिलता है लिखने वाले में। लिखना क्या होता है, क्या होता है वो मैं आपको बताता हूँ। आपको कॉपी मिलेगी, एक पेपर मिलेगा, पेपर आपका जमा हो जाएगा। पेपर जो मिलेगा वो किस प्रकार के होता है मैं आपको एक सैंपल दिखा देता हूँ। जैसे कि देखिए पुराने पेपर अवेलेबल हैं, लेकिन ये पेपर आपको हेल्पफुल करेंगे कुछ एग्जाम के लिए। इसमें आपका पाइथन वगैरह क्वेश्चन नहीं है, तो इसमें से आपको M1 M2 के क्वेश्चन तो हेल्पफुल मिलेंगे। तो M1 M2 जितने भी क्वेश्चन और सोल्यूशन है चैनल पे अवेलेबल है, प्लेलिस्ट में आप दे सकते हैं, या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी सारे practical के लिंक दिए हुए हैं। तो मान लीजिए आपको पेपर हम दिखा देते हैं किस प्रकार का पेपर आपको मिलता है। तो इस प्रकार का पेपर आपको मिलता है। देखिए यहाँ पे हंड्रेड नंबर और तीन घंटे यहाँ पे टाइमिंग लिखी रहती है। अस्सी नंबर का practical एक्सरसाइज है और बीस नंबर का वाइवा है, ठीक है। तो इस प्रकार से पूरा पेपर मिलता है। देखिए इसमें आपको ए वन जैसे कि M one, M two, M three, M four है, तो चारों मॉड्यूल में से आपको एक एक क्वेश्चन मिलेंगे। चार मॉड्यूल होगा, यानी कि पच्चीस नंबर के चार क्वेश्चन या पांच क्वेश्चन आप मान के चलें तो आपका टोटल सौ नंबर के यहाँ से बन जाते हैं, या अस्सी नंबर का जोड़ लें तो अस्सी नंबर के बन जाते हैं। तो ये देखिए एक क्वेश्चन ये हो गया, तो ये ओल्ड सिलेबस का है, R4 वालों का है, लेकिन जो आपको पेपर मिलेगा वो इस, इसी प्रकार का आपको मिलता है, एक पेज का ये आपका जमा हो जाता है, ठीक है। तो मैंने आपको सैंपल दिखा दिया, इससे आप M1 और M2 की तैयारी कर सकते हैं। इसमें आपको HTML, CM उसके प्रोग्राम मिल जाएंगे, लेकिन आपके में लिब्रा ऑफिस है इसलिए मैं आपको ये रिकमेंडेड नहीं करूंगा। जो हम आपको क्वेश्चन बताएंगे आप उस पर फोकस करें। तो ये तो आपको समझ में आ गया पेपर किस प्रकार का मिलता है। तो 100 नंबर का पेपर होगा, जिसमें 80 नंबर practical है, 20 नंबर का वाइवा है। वाइवा में जो आप क्वेश्चन करेंगे उसी से बेसिक क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, बिल्कुल भी डरने की जरूरत नहीं है, आपको मैं क्वेश्चन प्रोवाइड करा दूंगा। तो ये जो 100 नंबर का पेपर है इसमें आपको क्वेश्चन जो है वो लिखने पड़ते हैं कॉपी पे, ये आप ध्यान रखें। और इसमें आपको ग्रेडिंग मिलेगा, ना कि कोई आपके नंबर्स होंगे, यानी कि पासिंग होना जरूरी है, इसमें आपको पास होना जरूरी है। वही ग्रेडिंग सिस्टम है आपका, डी वाला, सी, बी, ए और एस, और एफ होगा तो फेल, यानी कि 50% मिनिमम आपके होने चाहिए दोनों में से मिला के, तो आपका पास हो जाएंगे, इतना आप ध्यान रखें। तो ये आपको नंबर इसमें लाने हैं, अगर इसमें नहीं होंगे तो आपको फेल कर देगा। फिर से आप नेक्स्ट टाइम अप्लाई करेंगे, 500 रुपये पे करेंगे, और काफ़ी बच्चे फेल होते हैं तो फोकस करें कि आप अच्छे से एक ही बार में कर लें। तो ग्रेडिंग आपको मिलेगी इसमें। डेट जो है इसमें, date for practical examination will be announce on website. तो जो जो भी इसकी डेट होती है वो मान लीजिए आपका एग्जाम है एंड ऑफ मंथ होगा, अभी तो आपकी जो डेट आई है वो 25-26 की आई है, तो इसी प्रकार से आपकी डेट आपकी डिक्लेयर होती है एंड ऑफ द मंथ में। हो सकता है 27-28 को हो जाए, हो सकता है 28 या 29 को हो जाए, तो ये डिपेंड करता है किस महीने में है, संडे पड़ रहा है या ऐसा कुछ, तो उसके अनुसार वो डिफाइन की जाता है। तो ये हो गया आपका। तो ये तो आपको हो गया कंप्यूटर, बाकी जो फैसिलिटी आपको मिलेगी वहाँ पे कंप्यूटर की, नेटवर्किंग की, वो सारी चीज़ें आपको practical में दी जाती हैं। जो आपको सॉफ्टवेयर मिलेंगे वो सारे यहाँ पे दिए गए हैं, ये सारे सॉफ्टवेयर आपको वहाँ पे मिलेंगे। तो ये तो हो गया आपका practical की रिक्वायरमेंट कैसे क्या होता है, सारे नंबर का मैंने आपको बता दिया, फीस आपको बता दी है। हो सकता है किसी सेंटर पे आपसे कुछ फीस मांगी जाए एक्स्ट्रा चार्ज के लिए, पास करने के लिए, या जो भी हो सकता है, तो वो अलग चीज़ है। अब हम आते हैं कि क्वेश्चन किस प्रकार के आते हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो देखिए इसी में PDF में आपको नीचे क्वेश्चन दिए गए, मैं कुछ क्वेश्चन को सॉल्व करके दिखाता हूँ। और ये जितने भी क्वेश्चन इसमें दिए गए हैं आपके practical के, इन सभी का सोल्यूशन मैं PDF में आपको प्रोवाइड करूंगा, जिससे कुछ चार्ज लगेंगे, आप उसको परचेज कर सकते हैं और आराम से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। और लाइव वीडियो भी आपको सोल्यूशन हम बताएंगे। अभी हम आपको सिर्फ कर रहे हैं। तो देखिए मान लीजिए ये आपका जो practical है, सैंपल practical असाइनमेंट किस प्रकार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी नेटवर्क बेसिस है ये आपका M1 R4 का जो practical होगा, उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन पूछेंगे, बहुत ही हल्के ईजी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, practical बेस होते हैं जो, उसी प्रकार क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो ये आपको करने वाले हैं, आप कॉपी पे भी लिख के दिखा सकते हैं। तो इसमें लिखा है डू, डू मतलब करना, तो यहाँ पे डू अगर लिख के तो समझ लीजिए कुछ करना है आपको, उसमें setting, do the following setting आपको चेंजमेंट करनी है। तो पहला क्वेश्चन किस प्रकार से है, डिस्प्ले पॉइंटर ट्रेल्स। अब पॉइंटर क्या होता है, आपका ये जो माउस है, ये देख रहे हैं माउस, ये आपका पॉइंटर होगा और ट्रेल्स, ट्रेल्स यानी कि पूंछ हो गई, इसकी पूंछ आपको दिखानी है। ये कहाँ से सेटिंग आपको करेंगे, डिस्प्ले करनी है। अभी तो ये देखिए इसमें कोई भी सिंपल सा माउस लगा हुआ है और ये आपका ब्लिंक कर रहा है। अब हमको सेटिंग करनी है तो इसके लिए हमको क्या पे जाना पड़ेगा। आप अगर आपको पहले से पता होगा कि माउस की सेटिंग वगैरह कैसे चेंज करते हैं तब तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप नए होंगे तो आपको दिक्कत होगी। तो ये इसीलिए मैं सभी के लिए बता रहा हूँ, कुछ बच्चे के पास कंप्यूटर नहीं होता, कोई बच्चे विलेज से रहते हैं, उनको नहीं कभी पढ़ा होता, तो ये सभी के लिए हेल्पफुल होगी। तो इसके लिए आप यहाँ पे जाएँ और यहाँ पे टाइप करें माउस, अपने स्टार्ट बटन पे जाएँ और टाइप करते हैं माउस। एक तरीका तो आपका ये होगा माउस को निकालने का, दूसरा तरीका है यहाँ पे जाएँ और कंट्रोल पैनल का ऑप्शन होता है और यहाँ पे देखिए आपको ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे जाएँ, स्मॉल आइकन पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे आपको सारे जो भी आपके सेटिंग्स होंगे, ये देखिए यहाँ पे माउस का ऑप्शन मिल गया, तो यहाँ से भी आप ओपन कर सकते हैं। तो अब इसमें आपको क्या बोल रहा है, डिस्प्ले पॉइंटर ट्रेल्स आपको लगानी है, तो आप ढूंढना पड़ेगा आपको इसमें पॉइंटर ट्रेल्स क्या है। तो ये तो बटन का सेटिंग है, पॉइंटर पे हमको जाना है, यानी कि पॉइंटर का ऑप्शन है, तो पॉइंटर पे हम गए और पॉइंटर का ऑप्शन ये आया। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए आपको मिल रहा है डिस्प्ले पॉइंटर ट्रेल्स। देखिए यही आपसे पूछा गया था, सेटिंग आपको करनी है डिस्प्ले पॉइंटर ट्रेल्स। इसका मतलब क्या होता है, जैसे आप क्लिक करेंगे देखिए आपका माउस अब जो है वो किस प्रकार से काम करेगा। तो ये आपको सेटिंग यहाँ से चेंज करनी थी, यानी कि आपके माउस है इसके दो तीन तरह के, इसके पीछे आपके पूंछ आपकी ट्रेल्स के रूप में जुड़ जाती है। तो ये सेटिंग आपको चेंज करनी थी। तो ये हो गया आपका mouse pointer, display mouse pointer. उसके बाद आपका क्या है, change the normal pointer to another pointer, यानी कि ये आपका देखिए अभी नॉर्मल पॉइंटर लगा हुआ है, इसको आपको चेंज करना है किसी दूसरे पॉइंटर के रूप में। तो इसी पे हम जाएंगे, फिर से माउस पे हम गए और हमको दूसरा पॉइंटर लगाना है, तो हम यहाँ पे गए और हमको ये देखिए ये इसके है पॉइंटर का ऑप्शन है। तो यहाँ से हम कोई और दूसरा पॉइंटर सेलेक्ट करेंगे। तो अभी हम इस पे चलते हैं, देखिए यहाँ पे दूसरा पॉइंटर है, ये बड़ा पॉइंटर है, तो इस पे हमने सेलेक्ट किया। देखिए अब आपका जो पॉइंटर है वो चेंज होके दूसरा रूप में होगा। तो ये दूसरा आपका प्रैक्टिकल हो गया यहाँ से, यानी पहला था आपका डिस्प्ले पॉइंटर ट्रेस लगाना था और दूसरा था change the normal pointer to another pointer. तो देखिए पॉइंटर के यहाँ पे डार्क ब्लैक हमने यहाँ पे लगा दिया। तो इसी प्रकार से सारी सेटिंग्स यहाँ पे आपको करनी है, बहुत ही सिंपल सी है, आप इसको कर सकते हैं आसानी से। तो दूसरा है आपका set the advance send, set आपको करनी है डेट एडवांस बाय टू मंथ, यानी कि आपकी जो डेट आपके कंप्यूटर में चल रही है उसको आपको एडवांस लगानी है बाय दो मंथ। उसको किस प्रकार से करेंगे। उसके बाद है आपका reset the system time and date और set the time date last two two hour forty minute, यानी कि बेसिकली आपको जो सेटिंग्स यहाँ पे करनी है। तो नीचे देखेंगे यहाँ पे ऑप्शन मिलता है आपको कैलेंडर का, और चेंज डेट एंड टाइम पे क्लिक करना है आपको। इस प्रकार की विंडो ओपन होगी। हम यहाँ पे पूछा जा रहा है set the set the date advance by two month, तो आपको डेट वगैरह चेंज करनी है तो इस पर क्लिक करेंगे चेंज डेट एंड टाइम पे, और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक और विंडो आपके सामने ओपन होगी। अब यहाँ पे चेंज कर सकते हैं अपने डेट, तो यहाँ पे आप जाएं, दो मंथ आगे की बोल रहा है तो मई चल रहा है, जून जुलाई में आपने डेट यहाँ पे सेलेक्ट कर ली इस प्रकार से, और reset by time and date, तो यहाँ पे टाइम आप जो भी चल रहा हो वो आप टाइम डेट सेंड कर सकते हैं यहाँ से इस प्रकार से, और ए एम पी एम जो भी करना चाहते हैं। उसके बाद set the time last two hour, तो यहाँ पे लास्ट टू आवर जो भी आपके उस समय जो आपके कंप्यूटर में टाइम चल रहा है उसको आप दो घंटा कम करके और चालीस मिनट लेट कर सकते हैं अपनी घड़ी को। तो वो आपको बेसिकली इसमें करके दिखाना है। अभी हम कोई सेटिंग इसमें चेंज नहीं करेंगे, नहीं हमारे कंप्यूटर का सिस्टम का टाइम चेंज हो जाएगा। तो ये बहुत ही ईजी से practical होते हैं, आप देख सकते हैं। इसी प्रकार के तमाम तरह के practical आपको मिलते हैं, यानी कि लिब्रे ऑफिस है तो उसमें वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट का जो भी आपका practical होगा उस प्रकार के। और ये सेटिंग्स के practical थे, बिल्कुल ईजी थे, आप बिल्कुल इनको कर सकते हैं। और लास्ट है set the yesterday date time in your operating system, तो जो लास्ट डेट थी उस दिन जो आपकी डेट होगी practical की मान लीजिए पच्चीस है, तो आपको चौबीस तारीख की डेट अपने कंप्यूटर में चेंज करके दिखा देनी है। तो बहुत ही ईजी है, बहुत ही सिंपल से आप इसको कर सकते हैं। देखिए नेक्स्ट है डू डी, डू लिखा है यहाँ पे, डू यानी कि आपको इसमें भी आपको चेंजमेंट करने हैं, इंटरचेंज करना है function of left and right mouse button. तो अब ये देखिए, अब इसका मतलब क्या हुआ, इंटरचेंज करना, यानी कि जब हम अपने माउस में जो आपकी राइट क्लिक होती है उस पर हम क्लिक करते हैं, देखिए इस प्रकार का ऑप्शन आता है, रिफ्रेश करने का ऑप्शन आता है। तो हम चाहते हैं कि ये राइट से ना आए, लेफ्ट से आए। तो लेफ्ट बटन जब हम लोग यूज़ करते हैं तो डबल क्लिक करने के लिए यूज़ करते हैं या सेलेक्ट करने के लिए यूज़ करते हैं लेफ्ट वाली। हम चाहते हैं कि राइट वाली लेफ्ट में जाए और लेफ्ट वाली राइट में काम करे, तो उसके लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हमको फिर से माउस पे ही जाना पड़ेगा और उसकी जो ये देखिए यहाँ पे देखिए ऑप्शन मिलता है आपको, तमाम तरह के ऑप्शन अवेलेबल होते हैं, इसलिए आपको सारे ऑप्शन सीखने चाहिए। तो यहाँ पे है बेसिकली बटन कॉन्फ़िगरेशन है, क्लिक दी माउस बटन, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो देखिए अभी जो आपकी सेटिंग थी वो किस प्रकार से लगी थी, अभी जो आपकी सेटिंग है वो लगी है राइट वाले पे, यानी कि जब आप क्लिक करते हैं किसी चीज़ पे तो आपका लेफ्ट से ओपन होता है। हम चाहते हैं कि ये वाली बटन इधर पे आ जाए तो हम इस पर क्लिक कर देंगे, ठीक है, अब आपकी राइट वाले इस पर क्लिक होगा। अब हम यहाँ पे ओपन कर दें, देखिए हमने अब देखिए ओपन नहीं हो रहा। अब जब राइट वाले क्लिक करेंगे तब ये आपका ओपन हो रहा है, देखिए राइट वाले बटन से ओपन हो रहा है और लेफ्ट वाले से ये अब सेलेक्ट होगा। तो ये आपको सेटिंग करके दिखानी थी। तो ये जब आप वहाँ पे कंप्यूटर मिलेगा आपको तो ये सिंपल सी छोटी छोटी सेटिंग्स होती हैं। अभी मैंने इसको सेटिंग चेंज कर दी तो मेरा माउस काम करना गलत हो गया। तो इस प्रकार से आप सेटिंग वगैरह को चेंज कर सकते हैं। तो बहुत ही ईजी होते हैं practical, इस प्रकार के छोटे छोटे क्वेश्चन होते हैं। इसी प्रकार के मैं आपको सारे क्वेश्चन आपको तैयार करवा दूंगा, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। तो आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा, मैंने हिंट दिया है। और इसी प्रकार से नीचे आएंगे तो पाइथन वगैरह की बात करें तो सब में ही आपके बेसिकली इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको मिलेंगे। मैं आपको दिखा देता हूँ कुछ क्वेश्चन। ये आपके एम एस वन के हैं, एम वन R5 के हैं।
और नीचे देखिए आपके अगर उसकी बात करें, आपके सभी के practical इसमें दिए गए हैं क्वेश्चन। ये एम टू R5 का है, तो इसमें आपको बेसिकली एच टी एम एल के सी एस एस के प्रोग्राम आपको मिलेंगे। तो ये सारे कोड मैं आपको डिज़ाइन करना बताऊंगा, बेफिक्र रहें। और देखिए इसमें काफ़ी अच्छे क्वेश्चन दिए गए हैं और इनको आप प्रैक्टिस भी कर सकते हैं पहले से। बाकी इसकी PDF आपको मिलेगी। पाइथन के देखिए यहाँ पे प्रोग्राम आपको सॉल्व करने हैं, तो इस प्रकार से आपको पूरा practical मिलेगा। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।